What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस हमारा इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का सीरीज बहुत ही अच्छी पेस से चल रहा है और बहुत शानदार तरीके से हम इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का यूनिट टू पे आ चुके हैं। यूनिट वन हमने कंप्लीट करा है। I am very much hopeful आपने याद कर लिया होगा, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन पूरा याद कर लिया होगा। आज हम शुरू करेंगे एक और नया चैप्टर जो कि है रूरल डेवलपमेंट। फिर से एक शानदार प्रॉब्लम है इंडियन इकोनॉमी के लिए। इस पूरे यूनिट में प्रॉब्लम से डिस्कस कर रहे हैं हम, human capital formation, rural development, इसके बाद एम्प्लॉयमेंट वगैरह की प्रॉब्लम्स है, तो उस तरीके की चीजें डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं गाइज हम लोग इस शानदार चैप्टर के साथ। चैप्टर का नाम है rural development. Sir what is rural development? देखो रूरल एरियाज की यहाँ पे बात होगी, जितने भी हमारे गांव वाले एरियाज हैं, जितने भी हमारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे एग्रीकल्चर ही मेन सोर्स ऑफ ऑक्यूपेशन है, जितने भी ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे शहर आसपास भी नहीं लगता, उन सब के डेवलपमेंट की बात करेंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर में। तो सर क्या है rural development? Rural development means an action plan for the social and economic growth of the rural areas. हमें एक एक्शन प्लान बनाना है जिससे रूरल एरियाज का दो प्रकार का डेवलपमेंट हो पाए। कौन कौन सा? Social, economic. Sir social और इकोनॉमिक का क्या डिफरेंस है? देखो इकोनॉमिक का मतलब होता है कि वहां पे बिजनेस जनरेट हो, वहां पे लोगों के लिए जॉब्स जनरेट हो, लोगों के लिए पैसा बने। और सोशल का मतलब होता है कि ओवरऑल सोसाइटी डेवलप हो, सोसाइटी के अंदर अच्छी वैल्यूज डेवलप हो, सोसाइटी के अंदर अच्छी चीजें बढ़े, जैसे लिटरेसी रेट बढ़े, जैसे एम्प्लॉयमेंट का रेट बढ़े, सोसाइटी के लिए अच्छा हो। तो हर तरीके से सोशल और इकोनॉमिक वे में डेवलपमेंट होना रूरल एरियाज का, उसको रूरल डेवलपमेंट बोलते हैं। ठीक है। The action plan is to focus on the lingering and emerging challenges. जो एक्शन प्लान हम बनाएंगे उसके अंदर हम दो चैलेंजेस की बात करेंगे बच्चों, lingering challenges, emerging challenges. Sir lingering कौन से होते हैं? लिंगरिंग होते हैं बेटा जी जो पुराने समय से चलते आ रहे हैं हमारे रूरल एरियाज में, जैसे क्रेडिट की समस्या। सर what is credit? उधार, पैसे की समस्या, पैसा नहीं है ना किसान के पास, पैसे की समस्या। दूसरा क्या बोल रहा है हमारे पास? मार्केटिंग की प्रॉब्लम, कि जो किसान है अगर वो खेती कर भी लेता है फिर उसको वो मार्केट कैसे करे, उसको सही रेट नहीं मिलते, उसके साथ भेदभाव किया जाता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं ये लिंगरिंग है, काफी समय से चलती आ रही हैं। एमर्जिंग चैलेंजेस क्या हैं जो अब नए डेवलप हो रहे हैं? तो सर क्या है ये एमर्जिंग चैलेंजेस? इसमें ये होता है बेटा कि देखो एग्रीकल्चर एक सीजनल ऑक्यूपेशन है, तो एक किसान क्या प्रयास कर रहा है कि मैं कुछ और साथ में काम जोड़ लूं, मैं कुछ और चीजें करूं, तो कैसे करूं? ये एक चैलेंज है अपने आप में। एक तो ये हो गया। दूसरा हमारे पास आ जाता है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग, जो आजकल पूरा ट्रेंडिंग है, पूरे इंडिया में चल रहा है कि क्या ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हम यूज कर सकते हैं। तो फार्मर के लिए ये भी एक चैलेंज है कि ऑर्गेनिकली फूड को कैसे प्रोड्यूस किया जाए, राइट। तो इन चैलेंजेस को हम डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, हम चलते हैं आगे।
रूरल डेवलपमेंट में दो प्रकार का डेवलपमेंट, सोशल और इकोनॉमिक, मैंने आपको बता दिया। चैलेंजेस में लिंगरिंग और एमर्जिंग। लिंगरिंग में क्रेडिट और मार्केटिंग की समस्या और एमर्जिंग में सस्टेनेबल लिवलीहुड। सस्टेनेबल का मतलब है कि एग्रीकल्चर से बाहर क्या-क्या चीजें करें जो आने वाली जनरेशंस को भी हेल्प करें, और ऑर्गेनिक फार्मिंग। ठीक है, डन सर। सर शुरुआत करो पहली प्रॉब्लम के साथ, that is agriculture credit. Agricultural credit का क्या मतलब है? देखो, खेती करने के लिए किसान को पैसे की जरूरत है, क्रेडिट की जरूरत है। अब क्रेडिट जब तक नहीं मिलेगा, जब तक पैसा नहीं मिलेगा, तब तक काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि finance is the life line of any business, right. अब लोन मिलता नहीं है, किसी भी सोर्स से नहीं मिलता, तो ये एक मेजर प्रॉब्लम बन के सामने आया। तो देखो यहाँ क्या लिखा है, rural credit means credit for farming. Credit is the lifeline of farming activity in the rural areas. Major lifeline है। This is because of two reasons. Most of the farming families are small. हमारे यहाँ पे ज्यादातर फैमिलीज छोटे-छोटे किसान हैं, वो सिर्फ इतना बनाते हैं कि वो सर्वाइव कर पाए, ठीक है। They seldom generate any surplus for further investment. उनके पास कोई सरप्लस वगैरह नहीं होता। The need for credit is therefore unavoidable. इसीलिए वो बच ही नहीं सकते, पैसे की जरूरत बाहर से उनको पड़ेगी ही पड़ेगी। आगे क्या लिखा है, the gestation lag between the sowing and harvesting of the crops is quite long. This compounds the need for credit. Gestation lag का मतलब होता है बेटा कि फसल का बीज बोने से लेके हार्वेस्टिंग तक, फसल कटने तक का जो समय है वो काफी बड़ा है। उसके बीच में किसान क्या करे यार, उसको पैसा तो चाहिए, घर तो चलाना है। तो इसीलिए पैसे की नीड और ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि जेस्टेशन लैग बहुत बड़ा है, चार पांच महीने का समय लग जाता है और उसके बाद कोई भरोसा नहीं है कि फसल कितनी अच्छी होगी। कई बार बारिश आ जाती है, नेचर खुद खराब कर देता है सारी चीजें। तो बहुत सारा ऐसा गैप है, पीरियड है, जिस वजह से पैसे की नीड और ज्यादा बढ़ जाती है। ओके, ये आगे क्या आ रहा है हमारे पास, नीड्स कितने प्रकार की हो सकती हैं। तो तीन प्रकार की बेटा नीड्स हैं, short term, medium term, long term. सबसे पहले शॉर्ट टर्म किसको बोलते हैं, जो छह से बारह महीने के अंदर आपको वापस दे देनी है, या बहुत छोटे प्रोजेक्ट्स के लिए आपको वो पैसा चाहिए। मीडियम टर्म किसको बोलते हैं, जहां पे आप लोन वगैरह लेते हो एक साल से पांच साल तक। लॉन्ग टर्म कौन सी होती है, जहां पे आप लोन वगैरह लेते हो पांच से बीस साल तक। इसका मतलब जब भी आपको लोन वगैरह लेने हो एक साल तक, शॉर्ट टर्म बोलते हैं। एक से पांच साल तक लेना हो मीडियम टर्म बोलते हैं, पांच से बीस साल तक लेना हो लॉन्ग टर्म बोलते हैं। अब किस पर्पस के लिए लिए जाते हैं ये लोन्स? अगर एक साल तक के लिए ले रहे हो आप तो mainly fertilisers, pesticides, seeds, insecticides, इन काम के लिए लिए जाते हैं। मीडियम टर्म के लिए अगर आप ले रहे हो तो यूजुअली किसान को मशीन खरीदनी होती है या फेंस कंस्ट्रक्ट करने होते हैं। फेंस होते हैं ना चारों तरफ वायरिंग्स करवाना, फेंसेस बनाने होते हैं, वेल्स डिग करने होते हैं। इसीलिए लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी रूरल एरिया का बंदा या कोई भी फार्मर क्यों लेता है? परचेज ऑफ एडिशनल लैंड, अगर उसको जमीन खरीदनी हो या फिर परमानेंट इंप्रूवमेंट कराना हो लैंड में, काफी मेजर खर्चा आता है। तो ये हमारे पास मेजर पर्पसेज हैं।
और डिफरेंस है between the types of credit needs. ठीक है, आगे लिखा हुआ है क्रेडिट रिक्वायरमेंट जो है फार्मर की, वो प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव के बेसिस पे भी आप डिवाइड कर सकते हो, है ना। प्रोडक्टिव कौन सी होती है? जो उसको अपनी प्रोडक्शन एक्टिविटी के लिए चाहिए, और नॉन प्रोडक्टिव कौन सी होती है या अनप्रोडक्टिव कौन सी होती है जो उसको चाहिए अपनी कंजम्पशन के लिए। घर के लिए भी तो पैसे की जरूरत पड़ सकती है, तो क्रेडिट तो किसी भी तरीके से जरूरत पड़ सकती है। ये होता है बच्चों हमारे पास रूरल क्रेडिट। ठीक है, अब रूरल क्रेडिट आएगा कहां कहां से, क्या क्या सोर्सेज हैं रूरल क्रेडिट के? तो देखो मेनली दो सोर्स हैं बाबू, एक है नॉन इंस्टीट्यूशनल, एक है इंस्टीट्यूशनल। इंस्टीट्यूशनल कौन सा होता है? जो पूरे के पूरे इंस्टीट्यूशंस हैं, जो पूरी संस्थाएं हैं, जो पूरे बैंक्स हैं, जिनका पर्पस ही ये है कि क्रेडिट देना। और नॉन इंस्टीट्यूशनल कौन हो सकते हैं? आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, कोई रिलेटिव हो सकता है, कोई मनी लेंडर हो सकता है, जो अपने आप में इंस्टीट्यूशन नहीं है, एक प्राइवेट इंडिविजुअल है जो आपको पैसा देता है, उसके बदले में आपसे ब्याज लेता है, है ना, उसको हम नॉन इंस्टीट्यूशनल भी बोल सकते हैं। देखो लिखा हुआ है of the two, non institutional sources are conventional sources while institutional sources are modern. पहले यही चलते थे, 93% इंडिपेंडेंस के टाइम पे बच्चों यही चलते थे, यानी अगर 100 लोग लोन ले रहे हैं तो 93 लोग नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज से लेते थे। उसके पीछे कारण है, इंस्टीट्यूशनल एक तो इतने डेवलप्ड नहीं थे, दूसरी बात इंस्टीट्यूशनल बहुत ज्यादा पेपर वर्क मांगते थे, बहुत सारी फॉर्मेलिटी मांगते थे, इतना कोई भी किसान कर नहीं पाता था। तो ज्यादातर लोग कौन से सोर्सेस पे डिपेंडेंट थे पैसे के लिए? नॉन इंस्टीट्यूशनल पे। ठीक है, अब आगे चलते हैं। देखो क्या क्या आता है नॉन इंस्टीट्यूशनल में, landlords, village traders, money lenders, ये तीन इंपॉर्टेंट लोग हैं जो नॉन इंस्टीट्यूशनल में आ जाते हैं। Traditionally most credit needs of the farmer were met through these sources. पहले के टाइम पे ज्यादातर क्रेडिट नीड्स यही पूरे करते थे। इंस्टीट्यूशनल में क्या क्या आ जाता है? इंस्टीट्यूशनल में आती है बच्चों government, cooperative societies, commercial banks, regional rural banks, ये सब इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज में आ जाते हैं। Following is a brief description of some important institutional agencies, very important, exam में आने के हाई चांसेस। इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज बताओ जो रूरल एरियाज को पैसा प्रोवाइड करते हैं। तो सबसे पहला इंस्टीट्यूशन है credit cooperative societies. Credit cooperative societies क्या होती है? ये बेसिकली इसलिए सेटअप करी जाती हैं, ये मेंबर्स ही सेटअप करते हैं। सपोज हम 20 लोग आपस में मिलके आए और हमने डिसाइड करा कि हम थोड़ा-थोड़ा अपना सरप्लस जो है, जो पैसा है, वो सोसाइटी के फंड में डालेंगे। उसके बाद हमारे मेंबर को ही कभी भी पैसे की जरूरत होगी तो वो इसमें से ले सकता है, है ना। जब वो वापस करेगा तो जो भी मार्जिन होगा, जो भी प्रॉफिट होगा, वो सब हम आपस में शेयर कर लेंगे। किस रेट पे देंगे अपने मेंबर्स को? मार्केट से कम रेट पे देंगे। सोसाइटी का फायदा, थोड़ा-थोड़ा पैसा बढ़ रहा है, मेंबर का फायदा सस्ते रेट पे मिल रहा है। इसको हम क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी बोलते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, Cooperative credit society provide adequate credit to the farmers at reasonable rate of interest. These societies also provide guidance. अब इसके अंदर बहुत सारे मेंबर्स होते हैं, समझदार लोग भी हैं, फार्मर्स भी हैं। तो अगर आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए, आपको कोई भी हेल्प चाहिए, तो वो गाइडेंस भी ये लोग प्रोवाइड कर देते हैं। These society also ensure timely and rapidly flow of credit, timely पैसा मिलता है, मनी लेंडर की जरूरत नहीं है, क्रेडिट फैसिलिटीज पूरे रीजन्स तक पहुँच जाती है और एडिक्वेट क्रेडिट मिलता है सब एरियाज में जो कवर है by special programmes of development. जितने भी special programmes of development, sir special programmes of development क्या होते हैं? देखो रूरल एरियाज को डेवलप करने के लिए बहुत सारी स्कीम्स चलाई जाती हैं, तो जितने भी एरियाज उन स्कीम्स के अंडर आते हैं उनको भी ये लोग बहुत अच्छे से टाइमली क्रेडिट प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या आता है बच्चों? SBI and other commercial bank. तो एक तो क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी हो गया, दूसरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। बेटा जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, government realised that rural credit needs could not be met by cooperative credit societies alone. Government को यह समझ में आ गया था कि कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी अकेले तो ये काम नहीं कर पाएगी, तो गवर्नमेंट ने बोला हमें कोई ना कोई बैंक सेटअप करना पड़ेगा। तो एसबीआई जो है, जो आजकल आप अर्बन एरियाज में भी देखते हो, State Bank of India government ने मेनली सेटअप किया था रूरल एरियाज में पैसा प्रोवाइड करने के लिए। आप आज भी अगर चेक करोगे तो हर रूरल एरिया में एसबीआई जरूर होगा, पीएनबी हो या ना हो, कोई और सरकारी बैंक हो या ना हो, एसबीआई जरूर होगा। क्यों? क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेटअप करने के पीछे पर्पस ही रूरल एरियाज तक पैसा पहुंचाना था, समझे? नेक्स्ट क्या आता है? रीजनल रूरल बैंक्स। बहुत सारे बेटा रीजनल बैंक्स हैं जो आपके अलग-अलग रीजन्स में देखने को मिलते हैं। आप जे एंड के में देखोगे, राजस्थान में देखोगे, हर स्टेट में अलग-अलग रूरल के बैंक्स होते हैं जिनको हम रीजनल रूरल बैंक्स बोलते हैं। इनका काम होता है अपने रीजन के किसानों तक पैसा पहुंचाना, अपने अपने रीजन्स में काम करते हैं, स्टेट वाइज काम करते हैं ये बैंक्स। क्या लिखा है? RRBs and land development banks. Land development banks जिनका काम लैंड को डेवलप करने के लिए पैसा देना होता है। Land development banks were set up to promote credit supplies. क्या प्रमोट करते हैं? उधार देते हैं, particularly in rural areas and backward districts. ये किस लेवल पे ऑपरेट करते हैं? डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। And are under the obligation to focus on credit needs, mainly credit needs पे ही फोकस करते हैं। तो क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो गई, एसबीआई हो गया, regional rural banks and land development banks हो गए। उसके बाद बच्चों नाबार्ड, सब जानते हैं नाबार्ड को, National Bank for Agriculture and Rural Development, full form please याद रखना। ये एक एपेक्स इंस्टीट्यूशन है जो सारी पॉलिसी बनाता है, प्लानिंग करता है, ऑपरेशंस का ध्यान रखता है रूरल क्रेडिट की। जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स चलती है, जितने भी ऐसे इंस्टीट्यूशंस चल रहे हैं जो एग्रीकल्चर के लिए पैसा प्रोवाइड करते हैं, वो सब इसके अंडर आते हैं। ये चेक करता है। देखो इसके मेन एक्टिविटीज क्या है, to serve as an apex funding agency, mainly fund यही करता है किसको, सभी इंस्टीट्यूशंस को जो क्रेडिट दे रहे हैं। दूसरा, to take appropriate measures to improve the credit delivery system, credit अच्छे से सही जगह पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है उसका ध्यान यही रखता है।
Bank was to focus on restructuring of credit institutions, to coordinate the rural financing activities of all the credit institutions. सबके इंस्टीट्यूशंस, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करना, गवर्नमेंट के साथ एक अच्छा कनेक्ट बना के चलना, स्टेट गवर्नमेंट के साथ, आरबीआई के साथ, सारे इंस्टीट्यूशंस के साथ, ये नाबार्ड का काम होता है। दूसरा, जितना भी इसने पैसा दिया है अलग-अलग, अ, पॉलिसीज के लिए, अलग-अलग एक तरीके से ये बोल दो कि जो अलग-अलग गवर्नमेंट ने स्कीम्स बनाई है उसके लिए जितना भी इसने पैसा दिया है उसको मॉनिटर करता है, इवैल्यूएट करता है कि पैसा लग भी रहा है ठीक से या नहीं लग रहा है। तो ये सारा काम बेटा नाबार्ड का होता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बोलते हैं multi agency system. Sir multi agency system क्या होता है? इसके अंदर बेसिकली कुछ लोग मिल के काम करते हैं, जैसे कमर्शियल बैंक्स हो गए, आरआरबीज हो गए, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो गई, लैंड डेवलपमेंट बैंक्स हो गया। जब मिल के काम करते हैं तो इसको मल्टी एजेंसी सिस्टम बोला जाता है। तो मल्टी एजेंसी सिस्टम का मतलब हो गया कि गवर्नमेंट ने कोई एक एजेंसी नहीं लगाई, मल्टीपल एजेंसीज लगाई हैं जो कि रूरल एरियाज के डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो आगे क्या आ रहा है। आगे आ रहा है रूरल बैंकिंग का एक क्रिटिकल इवैल्यूएशन, कि अगर हम इतना सब पढ़ने के बाद भी देखें कि बैंकिंग में क्या-क्या है, तो पूरा एक इवैल्यूएशन लिखा हुआ है। देखो लिखा हुआ है banking credit has invariably been tied to collateral security. देखो कभी भी इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज मैंने बताया कि पैसा देंगे तो पहले वो कुछ ना कुछ संपत्ति मांगेंगे, सिक्योरिटी मांगेंगे, मॉर्गेज मांगेंगे, because of which large section of small farmers are left out, जिसकी वजह से जो बहुत सारे छोटे किसान हैं बेचारे दे नहीं पाते, उनके पास कोई है तो है नहीं गिरवी रखने के लिए कुछ, तो फिर उनको पैसा मिलता ही नहीं है। दूसरा, बहुत ज्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है। Government has shown lack of strictness in the recovery of loans. बहुत सारा रिकवरी नहीं कर पाता गवर्नमेंट, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा रहता है, रिकवर नहीं होता पैसा, तो उस वजह से बहुत सारे जो रेट्स हैं, डिफॉल्ट रेट है, वो काफी ज्यादा बढ़ गए हैं। डिफॉल्ट बहुत होता है लोन्स पे, ये भी बात है। Apart from commercial bank, most financial institutions have failed to develop a culture of thrift among farming families. इसका मतलब है कि इतना सब करने के बाद भी बैंक्स डेवलप नहीं कर पा रहे हैं कल्चर ऑफ सेविंग्स। अभी भी बैंक सेव नहीं करते हैं, बैंक्स बहुत ज्यादा हैबिट नहीं डाल पा रहे हैं लोगों के अंदर कि प्लीज आप सेव करो, अपना पैसा फ्यूचर के लिए बचाओ, क्योंकि ज्यादातर किसान इस तरीके से काम करते हैं कि बिजनेस करा, जितना पैसा आया सबसिस्टेंस थोड़ा बहुत अपनी फैमिली में लगाया, फिर खत्म हो गया, कमाओ और खाओ, ये वाली बात है। बहुत ज्यादा सेविंग्स हमें देखने को नहीं मिल रही है। तो ये एक मेजर प्रॉब्लम है बेटा जो हमारे देश में हमें फार्मिंग में देखने को मिल रही है, ठीक है। नाबार्ड के बारे में मैंने आपने बता ही दिया सारा का सारा काम। नाबार्ड क्या है हमारे पास, सबसे बड़ा बेनिफिट जो है रूरल क्रेडिट सिस्टम का वो नाबार्ड हुआ हमें। The establishment of NABARD has made a substantial difference in institutional rural credit. Rural financing has become much more organized than ever before. NABARD ने बहुत सारा हमारा जो क्रेडिट सिस्टम है उसको ऑर्गेनाइज कर दिया, उसको बेटर वे में तैयार कर दिया। It is not denying the fact that institutional credit has gone a long way, अब बहुत बेटर हो चुका है। The farmers from debt trap of mahajans and money lenders. Mahajans और मनी लेंडर्स कौन होते थे हमारे पास, जो पहले बहुत हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे किसानों को पैसा प्रोवाइड करते थे।
तो उनका डेट ट्रैप हो चुका था किसानों के ऊपर, जिस वजह से बेचारे हर बार अपनी फसल सस्ते में बेचते थे, उनके साथ एक्सप्लॉइटेशन होती थी। तो नाबार्ड ने आके ये चीज़ें काफ़ी बेटर कर दी हैं। उसके बाद आगे क्या लिखा हुआ है, also it is no denying the fact that institutional credit has promoted the commercialisation of agriculture. जिस हिसाब से पैसा पहुंचा है तो अब एग्रीकल्चर कमर्शियलाइज भी हो गया है, सबसिस्टेंस नहीं रहा है, सिर्फ अपने लिए नहीं ग्रो कर रहा अब किसान, किसान बेच भी रहा है, पैसा भी कमा रहा है, ठीक है। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स भी बेटा इसके अंदर आ जाते हैं हमारे पास। Sir self help groups and micro credit programmes क्या होते हैं? देखो नाम में ही लिखा हुआ है self help groups. Self help groups का मतलब होता है अपनी हेल्प खुद करो। इस-, इसको ऐसे समझ लो बच्चों <coughs> कि एक कॉलोनी है, उस कॉलोनी में दस लोग हैं, ठीक है, दस के दस फार्मर्स हैं, उन सबने अपनी हेल्प के लिए एक छोटा सा बॉक्स बना लिया जिसके अंदर पैसे डालते हैं, सेव करते हैं, सेव करते हैं, सेव करते हैं। उसके बाद जब भी किसी को हेल्प की जरूरत है तो उस बॉक्स में से निकाल के दे देते हैं। अगर वो वहां से बिजनेस जनरेट करते हैं तो फिर पैसा सब में बढ़ जाता है। लगभग वैसा ही क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी जैसा, बस कोऑपरेटिव सोसाइटी बड़े लेवल पे होती है, सेल्फ हेल्प ग्रुप छोटे लेवल पे होते हैं। देखो क्या लिखा है, self help groups and micro credit programs are emerging phenomena in the context of rural credit. Self help groups promote thrift. Thrift का मतलब है saving habits. Saving habits among rural households. Small savings are mobilised by self help groups. Mobilised का मतलब होता है उसको उन लोगों तक पहुंचाना जिनको पैसे की जरूरत है। And offered as a credit to its different members. Credit is offered without any security. कोई सिक्योरिटी नहीं मिलती इनको, बस क्योंकि सब जानकार होते हैं तो ऐसे कोई भाग तो रहा नहीं है, तो किसी सोसाइटी बिना किसी सिक्योरिटी के, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करते हैं वो बहुत ही मॉडरेट चार्ज करते हैं, ना हाई ना लो। आगे लिखा हुआ है more than seven lakh self help groups are operating across different rural areas. सात लाख से ज्यादा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आज हमारे देश में काम कर रहे हैं। Credit provisions are known as micro credit programme. जिस तरीके से जो इनमें ये पैसा प्रोवाइड करते हैं, जो उसके प्रोग्राम्स हैं, उनको माइक्रो क्रेडिट प्रोग्राम्स बोला जाता है। These programs are becoming popular among small borrowers because of their informal credit delivery mechanism. तो अब ये काफी पॉपुलर हो रहे हैं क्योंकि इनके अंदर एक तो फॉर्मेलिटीज वगैरह नहीं है, पेपर वर्क नहीं है और बहुत इजीली किसान तक पैसा पहुंच रहा है, ठीक है। तो ये है हमारे पास self help groups and micro credit programs. इसके बाद बेटा हमारे पास आता है एग्रीकल्चरल मार्केटिंग। एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का क्या मतलब होता है? एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का मतलब होता है कि किसान ने फसल बीज बो दिया, उसके बाद फिर फसल हो गई, उसको हार्वेस्ट कर लिया, काट लिया, अब उसको बाजार तक पहुंचाना है। तो बाजार तक पहुंचाने के लिए उसको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, कुछ चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा, वो सारी की सारी हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो क्या-क्या करना पड़ेगा एक किसान को, वो यहाँ लिखा है। देखो, after harvesting the farmer need to assemble their produce on the farm. पहले असेंबल करना पड़ेगा, प्रोसेस करना पड़ेगा, ग्रेड करना पड़ेगा, पैक करना पड़ेगा, स्टोर करना पड़ेगा, फिर बिकेगा। इसी को हम क्या बोलते हैं? Agricultural marketing. तो what is agricultural marketing? It may be defined as the process, एक पूरा process which involves gathering the produce after harvest. जो आपने हार्वेस्टिंग करी अब गैदर करो, इकट्ठा करो पूरा प्रोड्यूस। उसके बाद प्रोसेसिंग द प्रोड्यूस, उसको प्रोसेस करो। प्रोसेस करने का क्या मतलब है सर? प्रोसेस करने का मतलब होता है उसकी साफ सफाई करो, उसको अच्छे से क्लीन अप करो। सिर्फ इकट्ठा करने से क्या हो जाएगा, प्रोसेसिंग तो करनी पड़ेगी। उसके बाद ग्रेडिंग करो। ग्रेडिंग का मतलब है क्वालिटी, जो जो क्वालिटी है उस क्वालिटी के अकॉर्डिंगली ग्रेड करोगे, ये ग्रेड ए है, ग्रेड बी है, ग्रेड सी है। उसके बाद पैकिंग करो, जो जो बायर का प्रेफरेंस है, 500 ग्राम का पैकेट, 1 किलो का पैकेट, या जैसे भी आपकी फसल बिकती है उस तरीके की पैकिंग करो। उसके बाद स्टोर करके रखो, क्योंकि सारा आज तो बिकेगा नहीं, एंड लास्ट में सेल कर दो। तो मार्केटिंग में 6 चीजें आती हैं, G P, G P S S, याद रखना बच्चों। यहाँ पे क्या याद रखना है आपको, मार्केटिंग में हम याद रखेंगे 6 चीजें, ठीक है सर। क्या क्या? G P G P S S, ठीक है। तो मार्केटिंग में G P G P S S, सबसे पहले क्या करना है, गैदर करना है, फिर प्रोसेस करना है, फिर जीपी हो गया, फिर जीपी, उसके बाद क्या करोगे बताओ, ग्रेडिंग करोगे, फिर उसके बाद पैकिंग करोगे, फिर स्टोर करोगे और फिर सेल करोगे। ये हमारा पूरा का पूरा एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में आ जाता है, ठीक है, सही है। देखो आगे क्या लिखा हुआ है, agricultural marketing does not refers to the farmers act of just bringing their produce to the market for sale. Agricultural marketing का मतलब सिर्फ माल को बेचना नहीं होता, सारी activities, it includes all those activities which help in getting the best price. जितनी भी एक्टिविटीज उसको हेल्प करती हैं अच्छा प्राइस लेने में, उसको हम एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोलते हैं, ठीक है। डन है जी, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। ये हो गया हमारे पास एग्रीकल्चरल मार्केटिंग। इसके बाद बच्चों कुछ छोटी छोटी टर्म्स हैं, जैसे distress sale. Sir what is distress sale? Distress sale होता है जब किसान अपनी फसल को स्ट्रेस में आके बेचता है, क्योंकि उसके पास बहुत बड़ा बड़ा कर्जा होता है। तो जब एक किसान के ऊपर बहुत सारा कर्जा होगा, अब उस कर्जे को चुकाने के लिए वो बेचारा पैसा तो दे नहीं पाएगा क्योंकि उसके पास पैसा है नहीं, तो वो प्राइवेट मनी लेंडर को अपनी फसल बेचनी पड़ती है उसको मजबूरी में आके कम रेट्स पे, क्योंकि उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं होता। तो जब भी एक गरीब किसान बेचारा अपनी फसल बेचता है इस तरीके से स्ट्रेस में आके अपने लोन के बदले में, उसको डिस्ट्रेस सेल बोलते हैं। क्या लिखा है? It is a situation when the farmers are compelled, मतलब उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, to sell their produce immediately after the harvest, no matter how low the market price is. ये क्यों आता है? <coughs> सो सॉरी, थोड़ी सी तबीयत खराब है मेरी आज। Because the farmers need immediate cash to pay their debts, farmers को अपने कर्जे चुकाने होते हैं, and they lack storage facilities. दूसरा उनके पास स्टोरेज फैसिलिटीज नहीं होता, सामान को स्टोर नहीं कर पाता बेचारा किसान, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है बेटा जी क्या कि सरकार ने क्या करा इस मार्केटिंग सिस्टम को बेटर बनाने के लिए। तो हम लोग यहां से अगली क्लास में पढ़ते हैं, आज इसको यहीं तक रखते हैं। आप आज प्रॉब्लम्स को एक बार पढ़ लो। अगली क्लास में हम देखेंगे गवर्नमेंट ने कैसे हेल्प करी मार्केटिंग सिस्टम को बेटर बनाने के लिए। उसके बाद फिर हम लोग चल पाएंगे हमारी दूसरी प्रॉब्लम की तरफ, जो कि है हमारे पास एग्रीकल्चरल मार्केटिंग के डिफेक्ट्स और एग्रीकल्चरल मार्केटिंग के आगे की चीजें। आगे बढ़ेंगे और चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। आई होप आपको यहां तक आज वाला पार्ट समझ में आ गया होगा। अपनी जो भी आपके पास किताब है एक बार उसको खोलो, एक बार रीडिंग लगा लो, उसके बाद फिर यहां से चीजें आगे बढ़ाते हैं। All right, thank you so much guys for joining in. I am gonna see you all super soon. Till then see ya, take care, bye bye.